हेलो दोस्तों, gsvaani में आप सभी का स्वागत है। मैं यश चंद्रा आज आपके सामने एक जो हाल फिलहाल में बहुत चर्चा में रहा है, इजराइल और फिलिस्तीन युद्ध, और इस युद्ध के दौरान एक जो सबसे ज़्यादा चर्चा में बात रही है वह है irondome. कुछ लोग चर्चा कर रहे हैं क्या irondome फेल हो चुका है। इसके अलावा एक और दूसरी चीज चर्चा में है, वो है मोसाद। इजराइल की जो खुफिया एजेंसी है मोसाद, पूरे विश्व में उसका लोहा माना जाता है। तो ये दोनों बातें अभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। हम पहले irondome के बारे में देख लेंगे। जैसा कि यहाँ आप देख पा रहे हैं थंबनेल पे लिखा हुआ ए टू जेड ऊपर लिखा हुआ है। तो irondome के बारे में हम देखेंगे कि यह मिसाइल सिस्टम बनाया किसने, यह वर्क कैसे करती है यह मिसाइल सिस्टम, कैसे यह इजराइल का सुरक्षा कवच बना हुआ है, इसके बारे में जो आपके परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है केवल उतनी बातें यहाँ हम चर्चा करने वाले हैं। जिससे कि अगर आप मेंस के एग्जामिनेशन में भी बैठ रहे हैं और वहाँ भी अगर इस प्रकार के एयर डिफेंस सिस्टम के बारे में लिखने को आ जाए, साइंस टेक्नोलॉजी से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें कभी-कभार इस प्रकार के एयर डिफेंस सिस्टम, खासकर जब वो हाल फिलहाल में चर्चा में रहे हों, तो उनके बारे में सवाल पूछना बिल्कुल तय होता है। अभी यह irondome के बारे में हम यहाँ देखने वाले हैं। उसके साथ ही साथ यह भी देखेंगे कि क्या भारत के पास भी कोई ऐसा सुरक्षा कवच प्रणाली है भारत के पास, उसके बारे में भी हम देखने वाले हैं। तो चलिए बिना विलंब किए हुए प्रारंभ करते हैं। हालिया की खबरों में हमने देखा, हाल ही की खबरों में हमने देखा इजराइल पर हमास के हमले के मद्देनजर दुनिया में इजराइल के irondome प्रभावशीलता जो है, इसके चलते irondome लगातार चर्चा में बना हुआ, इसकी प्रभावशीलता को देखा गया। यह आप देख रहे हैं बगल में एक तस्वीर दिख रही है। इस तस्वीर में यह कोई लाइट शो नहीं है और ना ही यहाँ पे कोई जश्न मनाया जा रहा है, बल्कि यह दो देशों के मिसाइल आपस में टकरा रहे हैं। एक तरफ एयर डिफेंस सिस्टम कार्य कर रहा है तो दूसरी तरफ मिसाइलें, अटैक मिसाइल दिख रही है। यहाँ देखेंगे, इससे पहले कि हम इसके डिटेल के बारे में देखें, आपको बता दूं कि एक मेरी डिटेल में वीडियो आने वाली है जिसमें हम इजराइल और फिलिस्तीन के विवाद का अतीत लेके आएंगे। यानी कि आज से हजारों साल पहले क्या मिडिल ईस्ट की कंडीशन क्या थी, क्या वहां पे यहूदी थे या बाद में पहुंचे हैं, क्या वहां पर अरब पहले से थे या बाद में पहुंचे हैं, क्या उस विवाद को सुलझाने का अतीत में कभी प्रयास किया गया है और अगर प्रयास किया गया तो उसके क्या परिणाम निकले हैं, और अगर इन दो पक्षों के बीच बार-बार समझौता करवाया गया, शांति का प्रयास किया गया, तो किस पक्ष ने उस समझौते को तोड़ने का प्रयास किया। बिल्कुल निष्पक्ष विवेचना के साथ मैं उस वीडियो को लाऊंगा। वीडियो लंबी हो सकती, हो सकता है 45 मिनट आधे घंटे की, 45 मिनट एक घंटे की वीडियो हो जाए, लेकिन यदि आपको रुचि है कि किसी देश को जिसे बार-बार युद्ध में डाला जा रहा है या बार-बार कहीं मानवता, मानवाधिकारों का उल्लंघन किया जा रहा है, कहीं पर नृशंस हत्याएं हो रही हैं, तो इसके अतीत को जानना आपके लिए अत्यावश्यक हो जाता है। ना केवल एक सिविल के विद्यार्थी होने के नाते बल्कि एक नागरिक होने के नाते भी आपको इस बात के लिए तैयार रहने चाहिए कि कभी भी आपके जहन में किसी भी विवाद का हल हिंसा नहीं होनी चाहिए, किसी भी विवाद का हल युद्ध नहीं होता है। तो जब तक आप अतीत नहीं समझेंगे तब तक आप भविष्य के बारे में कुछ निश्चित दृष्टिकोण बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसी संदर्भ में हम इजराइल और फिलिस्तीन के अतीत को लेके आने वाले हैं। तो चलिए अभी उसकी चर्चा हमने कर दिया, क्योंकि अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी किए रहेंगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए पहुंचते हैं पहले irondome के बारे में। यह एक वायु रक्षा प्रणाली है। मैं बार बार बोल रहा हूं, एयर डिफेंस सिस्टम है। मतलब अगर कोई एयर से थ्रेट आ रही है, कोई आसमान से अगर किसी प्रकार का मिसाइल आ रहा है, कोई ड्रोन आ रहा है, उसके लिए यह बनाया गया है। आप देख रहे हैं यहाँ पे एक मिसाइल निकल रही है, आसमान की तरफ जा रही है। तो क्या है, अगर इस तरह का कोई एयर बॉर्न थ्रेट है, खासकर मिसाइल अगर है, तो उसको यह न्यूट्रलाइज करता है। लक्षित लक्ष्यों पर लक्षित रॉकेट और मिसाइलों को रोकती है। इसका विकास 2006 में इजराइल लेबनान युद्ध के दौरान हुआ था। हुआ यूं कि उस दौरान लेबनान में कुछ ऐसे आतंकी थे जो जाके पीएलओ वगैरह के आतंकी, आप पीएलओ के बारे में पढ़ेंगे कि पीपल्स जो है फिलिस्तीन लिबरेशन आर्मी थी वो। अब आप उसको देखेंगे कि कैसे पीएलओ बीच में आता है, इजराइल और फिलिस्तीन के मध्य एक पीएलओ नामक संगठन उठ खड़ा होता है, बाद में जिसे फिलिस्तीन की सत्ता भी दे दी जाती है। किसी समय वह आतंकवादी संगठन था और फिलिस्तीन से भागकर वह लेबनान में जाके शरण लेता है और लेबनान में जब शरण लेता है तो इजराइल लेबनान पर अटैक कर देता है और उसके दौरान क्या होता है कि लेबनान से और इजराइल के बीच भी दुश्मनी हो जाती है। और इसी के दौरान क्या होता है कि लेबनान के द्वारा बहुत सारे रॉकेट्स अटैक इजराइल पर किए जाते हैं, जिसका बड़ा खामियाजा इजराइल को भुगतना पड़ता है। परिणाम स्वरूप क्या हुआ, कहा जाता है आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है। इजराइल के वैज्ञानिकों ने दिन रात मेहनत किया। इजराइल के वैज्ञानिक वाकई दुनिया में सबसे कुशल वैज्ञानिक माने जाते हैं। उन्होंने बड़ी शिद्दत से मेहनत करते हुए irondome तैयार किया। अब irondome के बारे में थोड़ा सा और आगे भी देख लेते हैं। इसे 2007 में इजराइल ने Rafael advance system, Rafael advance system एक कंपनी है इजराइल की, ध्यान रखिएगा। फ्रांस की जो राफेल विमान है वह विमान है, वह फाइटर जेट है, लेकिन यह क्या है, यह एक कंपनी है। और इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री, इन दोनों ने मिलकर संयुक्त प्रयासों के द्वारा यह irondome विकसित किया है। irondome की अगर बात करें तो इसमें दो कंपोनेंट मेनली शामिल होते हैं। एक तो होता है आपका राडार, हालांकि कई शामिल हैं, अभी आगे बताएंगे इसके बारे में, और, और एक तामीर मिसाइल। तामीर मिसाइल जो इंटरसेप्टर मिसाइल होती है, इसका मुख्य रोल होता है कि यह क्या करती है, आने वाली मिसाइलों को, रॉकेट को न्यूट्रलाइज करती है irondome के। अब यहां देखिए उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में। irondome जो होता है इसमें मुख्य रूप से तीन घटक शामिल होते हैं। कौन कौन से? राडार।
हथियार नियंत्रण प्रणाली, मिसाइल फायर। अब ये तीनों एक दूसरे से क्रमबद्ध तरीके से जुड़े होते हैं। कैसे जुड़े होते हैं? जैसे जब क्या होता है, एनिमी कंट्री से या दुश्मन देश से, दुश्मन क्षेत्र से कोई मिसाइल लॉन्च की जाती है हवा में, तो क्या होता है, राडार के द्वारा उस मिसाइल को क्या किया जाता है कि उस मिसाइल को जानकारी उसकी इकट्ठा की जाती है, पता चलता है कि दुश्मन देश की तरफ से मिसाइल छोड़ी गई है हमारे तरफ। उसके बाद क्या करता है, राडार जो होती है वह सूचना भेजता है हथियार नियंत्रण प्रणाली की ओर, हथियार नियंत्रण कक्ष की ओर। यहां पर क्या होता है, कुछ लोग बैठे होते हैं या फिर कभी-कभी इसे ऑटोमेशन मोड पर रखा जाता है, मतलब वह स्वतः ही इस बात का डिसीजन ले लेती है और प्रणाली ले लेती है कि मिसाइल कहां से आ रही है, उसको लोकेट कर लिया जाता है। जो है क्या बोला जाता है कि सैटेलाइट के द्वारा इस बात को तय कर लिया जाता है कि मिसाइल कितनी दूरी से छोड़ी गई है और इसका टारगेट कहां होगा, यह तय कर लिया जाता है। यह जब नियंत्रण प्रणाली इस बात को तय कर लेती है कि मिसाइल कहां से छोड़ी गई है, मिसाइल कहां पे गिरने वाली है, इसके बीच में क्या होता है, सारी कैलकुलेशन करने के बाद इसके द्वारा आदेश दिया जाता है मिसाइल फायर बैटरी को। मिसाइल आगे मैं तस्वीर के माध्यम से पूरी चीजें आपको दिखाने वाला हूं, पहले आप यहां समझ लीजिए थोड़ी सी बात। उसके बाद क्या होता है, बैटरी को आदेश दिया जाता है कि किस संग, कितनी संख्या में मिसाइलें छोड़ी गई हैं और आपको कितनी संख्या में मिसाइलें छोड़नी है। तो क्या होता है कि उस दौरान क्या होता है कि मिसाइलें लॉन्च कर दी जाती हैं। उसके बाद हवा में पहुंचकर मिसाइल जो होती है explode near rocket destroyer it, इस तरह से यहां पर वह रॉकेट आपकी उस तरह से दुश्मन देश से आने वाले रॉकेट को डिस्ट्रॉय कर देती है, खत्म कर देती है। यहां पर देखिए अच्छे तरह से समझाया गया उसी चीज को। यहां देखिए यह डोम है, डोम का अर्थ क्या होता है, गुंबद। तो इस तरह से यह इजराइल का एरिया है, मान लीजिए इजराइल कंट्री है इस तरह से, और इसके आसपास इस तरह का एक सुरक्षा कवच बना, आयरन शील्ड बना हुआ है। और शील्ड कैसे बना है यह देखिए, यह प्रणाली के माध्यम से। यहां देख रहे हैं राडार यूनिट लगा हुआ है, आप देख पा रहे हैं ये राडार यूनिट हो गया। और यह क्या है, एनिमी आर्टिलरी है, यहाँ पे एनिमी जो हथियार है। अब क्या हुआ कि इन्होंने हवा में मिसाइल छोड़ी, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हवा में मिसाइल छोड़ा इन्होंने। राडार क्या होता है कि राडार एक ऐसी प्रणाली होती है जो एक वेव छोड़ती है, उसके माध्यम से क्या होता है कि जब वो वेव्स होते हैं टकरा के वापस लौटती हैं तो ये डिसाइड हो जाता है कि यहाँ कोई ऑब्जेक्ट है, हीट वो रिलीज कर रहा है और वह आगे की ओर बढ़ रहा है। तो क्या होगा, जब यह राडार इस बात को निश्चित कर लेता है कोई ऑब्जेक्ट है जो जा रहा है हमारे सुरक्षा जोन की तरफ या हमारे रिहायशी इलाकों की तरफ, तो ये तुरंत मैसेज भेजता है battle management and control unit को। यहां पर यह बीएमसी बैठी रहती है, इसी को नियंत्रण प्रणाली मैंने पीछे बोला है। अगर आप यहां देख पा रहे होंगे ये जो हथियार नियंत्रण यहां लिखा गया है यह वही चीज है। कौन सी है, बीएमसी है, Battle management and control unit, यहाँ पर इसे भेजा जाता है। तो कभी-कभी यहाँ पे टीम बैठी होती है विशेषज्ञों की, या फिर कभी-कभी मशीन खुद इस बात को निर्णय ले लेती है, उसमें ऐसा एआई सिस्टम लगा होता है, खुद इस बात का डिसीजन ले लेती है। उसके बाद यह क्या होती है, यह बगल में आप देख रहे हैं बैटरीज कही जाती हैं, ठीक है। यहाँ पर मिसाइलें होती है, इसे बैटरी कहा जाता है, ठीक है। अभी आगे आप और समझेंगे इसको अच्छे से। इसे बैटरी कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि इसमें लगभग 20 रॉकेट रखे हुए होते हैं, 20 मिसाइलें रखी हुई होती हैं, तामीर मिसाइलें, इंटरसेप्टर मिसाइल हमने पीछे बताया आपको। तो ये क्या करता है, ये मैसेज भेजता है मिसाइल फायरिंग यूनिट को कि इतनी मिसाइल छोड़ी गई है दुश्मन की तरफ से और आपको इतनी मिसाइल छोड़नी है इंटरसेप्ट करने के लिए, उसको जो है खत्म करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, two Tamir missile fire to the intercept and the destroy enemy project. यहाँ पे दो छोड़ी गई है रॉकेट मिसाइलें, देखिए यहाँ से दो, तो यहाँ भी दो छोड़े जाएंगे और उसके बाद जाके बराबर उसको हिट करना है, उनको खत्म करना है। यहाँ देखिए तामीर इंटरसेप्टर मिसाइल के बारे में थोड़ा सा बताया गया है। जो कॉस्ट आती है इसकी नियर अबाउट एक जो मिसाइल होती है उसकी कॉस्ट आती है तीन लाख डॉलर के आसपास, तीन लाख डॉलर के आसपास एक मिसाइल की कॉस्ट आती है। हर जगह अलग अलग मिलेगा। देखिए हमारे आपके लिए ये जानना जरूरी नहीं कितने की मिसाइल आती है, क्यों? क्योंकि ना हमें आपको खरीदना है ना उससे खास कोई मतलब है। तो हमें केवल इतना जानना है कि इसका कार्य क्या है, कैसे यह काम करती है। लेंथ जो होती है 9.8 फीट होती है इसकी, और ये डायमीटर दिखाया जा रहा है, वेट बताया जा रहा है, रेंज बताई जा रही है, वारहेड कितना ले जाया जा सकता है, यानी कि उसमें कितना बारूद वगैरह ले जाया जा सकता है, कैरी किया जा सकता है। तो यहाँ जो सबसे समझने वाली बात है कि आगे चल के आप देखोगे कि इजराइल ने और भी कई तरीके की मिसाइल सिस्टम को डेवलप कर लिया है। क्यों डेवलप कर लिया है? क्यों? क्योंकि जो यह irondome वाला तामीर मिसाइल सिस्टम है इसकी रेंज काफी कम है, ठीक है। इसकी रेंज लगभग जो है तिरालीस माइल यहाँ दिखाया जा रहा है, केवल इतनी दूरी तक ही आपको सुरक्षा प्रदान कर सकती है। तो आगे की सुरक्षा के लिए कोई नया सिस्टम बनाया जाएगा, हालांकि अभी केवल हम इसे देख रहे हैं। अब यहां पर देखिए थोड़ा सा और क्लियरिटी दिखाई गई है कैसे irondome काम करता है। आप देख रहे हो यहाँ पे एनिमी रॉकेट्स हैं यहाँ पे, और ये एक रॉकेट छोड़ा गया आसमान की तरफ। यहाँ पर इजराइल का रॉकेट राडार सिस्टम लगा हुआ है और यह जो है रिहायशी इलाका है जो है इजराइल का। अब यहाँ जब छोड़ा गया रॉकेट, और खासकर ध्यान रखिएगा ये सभी मोबाइल सिस्टम होते हैं, मतलब इन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पे कहीं पे ले जाके शिफ्ट किया जा सकता है बड़े आसानी के साथ। तो क्या होता है यहाँ देखिए, अब इसने क्या किया, इसने पता किया कि एक रॉकेट इजराइल की तरफ छोड़ा गया है। अब यह आसमान में जब पहुंचा तो आसमान में पहुंचा, इससे पहले इसने मैसेज भेज दिया control system estimate impact point को, इन्होंने टारगेट को समझा, उसको जो है एस्टिमेट किया क्या कैसी चीजें हो रही, पीछे जो मैं बता चुका हूं। उसके बाद इसने बैटरी को आदेश दे दिया launcher fire missile to intercept, और यहां से एक मिसाइल आकाश में चली, आगे बढ़ी, आगे बढ़ते बढ़ते यहां आके इसको हिट कर देती है और हवा में ही इसको समाप्त कर देती है। हालांकि कुछ मलबा वगैरह भी गिरता है, इसीलिए जब भी इस तरह के मिसाइल लॉन्च की जाती है तो इजराइल में सायरन बजता है कि कृपया लोग अपने घरों में चले जाएं। क्यों? क्योंकि अगर मिसाइल से मरे ना मरे, कभी-कभी क्या होता है उसके कचरे, उसके जो है जो मलबा होता है उसकी वजह से लोग गंभीर रूप से घायल हो जाते हैं। तो यह इस सिस्टम इस तरह से काम करेगा। अब यहाँ पर देखिए यह राडार सिस्टम हो गया, ठीक है। अब यह क्या करता है, ये तरंगे छोड़ता रहता है, ठीक है, इस तरह से पता करता रहता है कि कोई एयरबॉर्न जो है थ्रेट नहीं आ रहा है क्या, कैसे ही बताएगा सारी चीज। उसके बाद इस तरह से बीएमसी ये है, यहाँ देख रहे हैं यहाँ लोग बैठे होते हैं, तो ये क्या करते हैं, ये कैलकुलेट करते हैं कहाँ से क्या छोड़ी गई, हमें कितनी मिसाइलें लॉन्च करना है, ये सारी चीजें। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यह क्या है, इस तरह की जब रॉकेट छोड़ी गई तो एक जानने वाली चीज है कि कभी-कभी क्या होता है, जो आप लोग रामायण में देखे होंगे कि एक तीर उधर से छोड़ा गया और एक तीर इधर से छोड़ा गया, तो बिल्कुल आमने सामने आके टकराहट होती हो कि उसके बाद इस तरह की बिजली या फिर आवाज साउंड इफेक्ट आता है, तमाम चीजें। यह इस तरह बिल्कुल काम नहीं करता, ठीक है। जो इंटरसेप्टर होता है वो क्या काम करता है कि जैसे जब दुश्मन देश की तरफ से मिसाइल लॉन्च की जाती है तो यहां पर क्या होता है कि यह ऑब्जेक्ट एक हीट रिलीज करता है, ठीक है, यह ऑब्जेक्ट एक हीट रिलीज करता है, एक इससे रेडिएशन निकलता है, ठीक है। और जो यह मिसाइल होती है इसके नोज पर जो होता है यहाँ पे ये डिटेक्टर लगा होता है कि डिटेक्ट कर लेता है। तो क्या होता है कि जब यह मिसाइल के बगल से गुजरेगा तो इस हीट को ये रीड कर लेगा। मान लीजिए यहां से गुजरा या यहां से गुजरी मिसाइल, तो यह क्या करेगा, उसे रीड कर लेगा। और जैसे ही रीड करेगा तो इसमें ऐसे कमांड दिए गए होते हैं कि जब यह इस हीट को रीड करेगा तो यह क्या करेगा, खुद फट जाएगा, इसमें स्वयं विस्फोट हो जाएगा। तो जब इसमें विस्फोट होगा तो इसी के साथ साथ यह मिसाइल भी डिस्ट्रॉय हो जाएगी, न्यूट्रलाइज हो जाएगी। तो यह इस तरह से काम करता है। अब ऐसा नहीं कि बिल्कुल आमने सामने जाके टकरा के उसे वापस भेजेगा या खत्म कर देगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि यह एक बार लॉन्च होने के बाद मिसाइल स्वतंत्र रूप से कार्य करती है। देखिए अभी तक क्या था, हालांकि इसराइल ने इसमें अब सुधार कर लिया। पहले क्या था कि एक बार लॉन्च होने के बाद अगर मान लीजिए मिसाइल इस तरह जा रही है और अगर इस तरह से आ रही मिसाइल तब तो ठीक है, हीट डिटेक्ट कर लिया। लेकिन अगर एक मिसाइल इस तरह से जा रही है और आपकी मिसाइल जो इंटरसेप्टर है वो इस तरह से आ रही है तो कैसे डिटेक्ट करें, आप हीट डिटेक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। तो यहाँ क्या होगा, यह मिस हो जाएगी। इसीलिए कहा जाता है कि जो irondome है इसकी जो सफलता दर है वह लगभग 90% से अधिक मानी जाती है, 100% नहीं है। क्योंकि अगर 100% होती तो अभी हाल में जो युद्ध का कारण बना है, तमाम मिसाइलें आके रिहायशी इलाकों में इजराइल में गिरी, जिससे भयंकर जन धन हानि हुई है, वह न होता। हालांकि किसी टेक्नोलॉजी के बारे में आप शत प्रतिशत ऐसे नहीं कह सकते। सटीकता इसकी काफी अच्छी है। irondome दिन और रात दोनों में काम कर सकते हैं, किसी भी मौसम में यह कार्य करता है। यानी कि इजराइल की टेक्नोलॉजी वैसे भी काफी बेहतरीन है और इस टेक्नोलॉजी को दुनिया लोहा मानती है, ठीक है। हालांकि इस तरह विश्व के और देशों के पास भी तमाम मिसाइलें हैं, एस फोर हंड्रेड है और थार्ड है आपका, और भारत के पास भी कई सारे सिस्टम हैं, अभी आपको आगे हम बताने वाले हैं। यहाँ देखिए ये बैटरी है, बैटरी मतलब इसमें मिसाइलें भरी होती हैं। जब दो चरणों में काम पूरा हो जाता है, राडार और बीएमसी का काम पूरा हो जाता है, तब यहाँ से इस तरह से एक बैटरी में देखिए आप ध्यान दीजिए 20 रॉकेट रखे हुए हैं और ये एक एक करके लॉन्च होते हैं जितनी आवश्यकता होती है। और उसके बाद ये क्या करते हैं, नेविगेशन के माध्यम से रॉकेट को न्यूट्रलाइज करते हैं जो दुश्मन देश के द्वारा आती हैं।
अब देखते हैं भारत के पास, हमारे भारत के पास क्या ऐसी व्यवस्था है, या अगर कल पाकिस्तान या फिर चीन के द्वारा ऐसे आक्रमण किए जाते हैं तो भारत इसका जवाब कैसे देगा। तो आप सबको इस जान के खुशी होगी कि भारत के पास एक मिसाइल मैन हुआ करते थे और उनकी देन ऐसी है कि आज भारत इतना सक्षम है कि ना केवल हम अपने डिफेंस को मजबूत कर रहे हैं, आयात को कम कर रहे हैं, बल्कि निर्यात को भी बढ़ावा दे रहे हैं। अब हम धीरे-धीरे क्या कर रहे हैं, हम खरीदार से हम अब धीरे-धीरे बेचने वाले बन चुके हैं, हम एक्सपोर्टर बनते जा रहे हैं। आप देखोगे चाहे वो तेजस हो चाहे ब्रह्मोस हो, कई सारी मिसाइलों के खरीदार आए हुए हैं और वो चाहते हैं कि भारत की मिसाइलें वे खरीदें, भारत उन्हें बेचे। लेकिन हमारी भी कई पॉलिसीज होती हैं, हमारी कुछ नीतियां हैं, हम उसके तहत ही काम करते हैं। भारत के पास मुख्य रूप से तीन सिस्टम है जो हमारे पास डिफेंस सिस्टम है। एक तो एस फोर हंड्रेड है जिसे हमने रूस से बाई किया है, जिसे रूस से हमने खरीदा है। यह 400 किलोमीटर तक की रेंज इसकी है। और अगर आप इन मिसाइलों के बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा, कमेंट करेंगे आप, डिमांड करेंगे तो हम वीडियो इस पे बनाएंगे। एस फोर हंड्रेड या ट्रायम्फ, एस फोर ट्रायम्फ भी इसे बोला जाता है। यह रॉकेट मिसाइल क्रूज मिसाइलों से निपटने में सक्षम है, लेकिन इनकी रेंज काफी अधिक है, मतलब 400 किलोमीटर है इसकी रेंज। और अभी आपने देखा उसका ज्यादा से ज्यादा 43 माइल्स केवल है। अगर इस मिसाइल के इसमें क्रूज मिसाइल शामिल, तो क्रूज का क्या, बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल की दो प्रकार होती हैं, एक होता है बैलिस्टिक मिसाइल, एक होती है क्रूज मिसाइल। तो इसके बारे में जैसे जब कोई मिसाइल सीधे जाके वायुमंडल से बाहर चली जाती है और उसके बाद पुनः प्रवेश करती है वायुमंडल में, तो इसे क्या कहा जाता है, इसे बैलिस्टिक मिसाइल कहा जाता है। लेकिन एक मिसाइल होती है कि जो अपनी बैटरी से बाहर निकलेगी, कैनिस्टर से बाहर निकलेगी, लॉन्च से बाहर, उसके बाद सीधे यह सतह के बराबर समानांतर चलते हुए इस तरह से दुश्मन के क्षेत्र पर अटैक करती है, तो इसे क्रूज मिसाइल कहा जाता है। हालांकि बैलिस्टिक मिसाइल काफी ज्यादा इसकी मारक क्षमता तो विनाशक ज्यादा होती है, क्रूज भी होती है, लेकिन बैलिस्टिक मिसाइल को इंटरसेप्ट करना आसान है, बैलिस्टिक मिसाइल को रडार से पकड़ना आसान होता है, जबकि क्रूज मिसाइल जो कि सतह से समानांतर चलती है, इसे ट्रेस करना थोड़ा मुश्किल होता है। इसलिए क्या होता है, और आजकल शील्ड प्रणाली की वजह से और भी मुश्किल हो गया है। तो यह तीनों पे काम करेगा, रॉकेट, मिसाइल, क्रूज तीनों पे काम करता है। अगला है Prithvi air defence advance air defence system. दो स्तरीय प्रणाली है जो दो भूमि और समुद्र आधारित इंटरसेप्टर मिसाइल है, यानी कि हम जल, थल, वायु तीनों से इसको लॉन्च कर सकते हैं। और तीसरा है Ashwini advance air defence interceptor missile. यह डीआरडीओ के द्वारा विकसित हुआ है और स्वदेशी निर्मित है, स्वदेश निर्मित है, भारत ने खुद इसको बनाया है। अगर आप चाहते हैं कि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रही, मिलती रहे, कुछ और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे आपको वीडियो मिले, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों तक शेयर करिए और दोस्तों तक शेयर करिए इसे। और इसमें आप क्या चाहते हैं अगली वीडियो किस पे बनाई जाए, आप कमेंट करके बता सकते हैं, हम उस पर वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।